दोस्तो हमारे देश में कितना सारा मुद्दा है ना और वो मुद्दा किस से रिलेटेड है सारा का सारा मुद्दा किसका है किसके जरिये तूल दिया गया है वो भी आप जानते हैं कैसे ज्यान बापी मस्जिद का मुद्दा मत्रा का शाहीद का मुद्दा अजान आगरा का त सुनवाई हुई और सुनवाई में क्या कुछ फिर से जद साहब ने कहा कॉट्रूम के अंदर कैसी कैसी दलीले दी गई वो सब आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं दोस्तों मुस्लिम लड़कियां स्कूल कॉलिज में हिजाब पहन सकती है या नहीं इस वक्त ये पूरी जिरा को हमने पढ़ा और समझने की कोशिश की कि आपको क्या बताएं इस भहस में पगली का जिक्र आया और तिलक का भी जिक्र आया कुरान का जिक्र आया और संबधान का भी जिक्र आया तस्वीर आप पूरी तरह से साफ नहीं हो पाई है इसलिए ये दलीले 14 सब् सब्सक्राइब को भी कौर्ट रूम में दी जाएगी सुप्रीम कौर्ट में सीनियर अड्वोकेट राजीव धवन ने पास सब्सक्राइब मामले पर मुस्लिम लड़कियों का पक्ष रखना शुरू किया अड्वोकेट धवन की तरफ से दलील दी गई कौर्ट रूम के अं सब्सक्राइब लेकिन हम एक सेकुलर देश में रहते हैं और सरकार ज्रस कोट को रेगुलेट कर सकती हैं यह बात जस्टिस गुप्ता की तरफ से कही गई तो अड़ोकेट धवर ने दलील दिया कि अगर ज्रस कोट का सवाल है तो सुप्रीम कोट में हम तिलक लगाते हैं कोट नमबर दो में एक जज ने पगड़ी पहनी हुई है तो जस्टिस गुप्ता कहते हैं कि पगड़ी अलग है यह रॉयल स्टेट्स में पहनी जाती थी यह धार्मिक नहीं हो सकती मेरे दादा वकालत करते थे तो पगड़ी पहनते थी धार्मिक नहीं है इसे धर्म से मत जोड़ो आप अच्छा लगता हो अपने बाइच्वाइस तो जस्टिस गुपता कहते हैं हम एक सेकुलर देश हैं क्या यहां सरकारी संस्था में धार्मी कपड़े पहने चाह सकते हैं यह आपका तर्क है तो एड़ोकेट हेगडे जो है इस पूरे मामनिर में वकील वो कहते हैं कि क्या आप एक जवान औरत से कह सकते हैं कि उसे अपनी गरीमा कैसे बचानी है इस पर उसका अधिकार नहीं है वो चुन्नी नहीं पहन सकती क्या आप ये बताना चाहते हैं तो जस्टिस गुपता कहते हैं मैंने एक न्यूस देखी जिसमें एक महिला वकील जीन्स पहन कर कोट आ गई इस पर जज ने अतरास जता दिया क्या वो कह सकती है कि मुझे जीन्स पहन कर ये बहस करनी है तो आजवोकेट हेगड़े की तरफ से कहा जाता है यहां मुद्द सरकारी कॉलेज में पढ़ाई के एकसिस का है दोस्तों पढ़ाई का है फ्यूचर का है औरते वैसे ही समाज मे हास्ये पर धके ली जा रही है क्या उनको उनकी पढ़ाई के लिए शर्ते उनके सामने रखना कितना उचित हो सकता है क्या उनको शर्तों के बिना पढ़ाई का जो पावंध है वो लगा देना क्या यह सही है तो दोस्तों जस्तिस धूलिया की तरफ से कहा जाता है कि आप हम में हिजाब पहन सकते हो जहां यूनिफॉर्म लागू है अड्वोकेट हिग्रे की तरफ से भी दलील दी गई और कहा कि सवाल ये है कि क्या कपड़े की वज़ा से सिक्षा देने से मना किया जा सकता है सवाल ये है मायलोड कि एक कपड़े एक सकाफ की वज़ा से आप किसी को सिक्षा से वंज़त नहीं कर सकते सकाफ पहले से ही यूनिफॉर्म का हिस्सा है क्योंकि चुन्नी की अनुमती है जस्टिस गुपता फिर कहते हैं कि चुन्नी अलग चीज है वो कंदे पर पहनी जाती है और हिजाब सर पर एसजी नचराज इस मुद्दे पर कहते हैं कि मुद्दा बहुत सिमित है ये सिर्फ स्कूल डिसिप्लीन का मामला है तो जस्टिस धूलिया कहते हैं हिजाब पहनने से स्कूल का जिसिप्लीन कैसे तूट रहा है आड़ोकेट जनरल जो है वो इस पर क्या कहते हैं दोस्तों वो भी आप सुनिए आड़ोकेट जनरल कहते हैं कि कुछ चात्र हिजाब पहन रहे हैं और कुछ भगवाशौल इस आव्यवस्था के बाद सरकार ने आदेश चारी किया हम छात्रों से हिजाब पहनने या ना पहनने को नहीं बोल रहे हैं हम सिर्फ उन्हें युनिफॉर्म का पालन करने को बोल रहे हैं तो जस्टिस गुपता कहते हैं कि आप कहते हैं कि स्कूल कॉलेज एक नियम नहीं जौरी कर सकते हैं लेकिन मुझे बताएं कि क्या कोई स्टुडेंट मिनी मिढी में आ सकता है इसकोल हर व्यक्ति को अपने धर्म का पालन करने का आधिकार है लेकिन क्या इसे किसी ऐसे सेक्षन सांस थान के अंदर ले जाया जा सकता है जिसमें द्रैस कोड नर्धारित किया है यह साड़ी बाते कौट रूम के अंदर दलील की तरह पेश किया गया और जैस सहाभ को बताने की कोशिश की गई दोस्तो कि जिसे जिसने dress code निर्धारित किया है क्या इस तरह की चीज़े हम कर सकते हैं दोस्तों आगे मामले की सुनवाई 7 सप्तमबर दोपहर 2 बजे के लिए लिस्टिट कर दी गई है और इसके बाद भी सुनवाई होने है जिहां 14 सप्तमबर को भी सुनवाई होने वाली आडवोकेट धवन की तव्याट ठीक नहीं थी इसलिए मुस्लिम पक्षदारों की तरफ से लड़कियों की तरफ से आडवोकेट कामत ने आज कॉट में आर्गुमेंट शुरू कि आडवोकेट कामत ने कहा कि मैं संबधान की आर्टिकल 143 के तहट मामले को संबधानिक बैच के सामने रेफर करने के लिए तर्क रखूँगा इसमें छात्रों के आर्टिकल 19, 21 और 25 के तहट दिये गया धिकारों का हानन हुआ है मैं युनिफॉर्म को चुनौती नहीं दे रहा सिर्फ सरकार को चुनौती दे रहा हूं जो चात्रों को युनिफॉर्म पहनने के बावजूर हिजाब नहीं पहनने दे रही है चात्रे युनिफॉर्म पहनने के लिए मना नहीं कर रही है बल्कि उनका कहना है कि वो अपना सर ढख सकती है यह उनको rights मिलना चाहिए, यहां तक की केंद्री विद्याले में लड़कियों को हैडिस्काफ की अनुमती है, फिर करनाचक के स्कूलों में इस तरह की बाते क्यों की जा रही है, अद्वोकेट कामत कहते हैं कि दक्षिन अफ्रीका की court ने एक फैसले में हिंदू लड़की को स साउथ अफ्रीका को छोड़ो, भारत में लोटो, आप साउथ अफ्रीका क्यों जा रहे हो, भारत में देखो, तो अद्वोकेट कामत कहते हैं कि यूएस सुप्रीम कौट ने अपने एक फैसले में वर्क पेस पर हैरिस काफ की अनुमती दी है, कनाजा के एक जज्जमिंट म हम कैनडा और ऑस्ट्रेलिया, यूएस की तुल्ला कैसे कर सकते हैं, भारत में रह रहे हैं, तो अद्वोकेट कामत कहते हैं, जब में स्कूल जाता था, तो नमाम यानि कि एक तरह का तिलक लगाया जाता था, लगता था, कई स्टुडेंट्स रुदराक्ष और क्रॉस पहन गया है कि freedom of expression में dress भी शामिल है, कुछ reasonable restriction बिलकुल है, मैं ये नहीं कह रहा कि मैं uniform नहीं पहनूंगा, मैं सिर्फ uniform के साथ head scarf पहनना चाहता हूं, ये बाते आपके सामने रख रहा हूं, बता रहा हूं कि ऐसी जो चीजे हैं, वो होनी चाहिए, किसी के कपड़ों को उस से ज जैसा decide कर रहा है, वो scarf पहनने की बात करी, ना कि uniform, तो justice गुपता कहते हैं, इसे article अंतकात की तरफ मत ले जाओ, कपड़े पहनने की अधिकार में कपड़े उतारने का भी अधिकार है, अगर आप स्कूल में हिजाब पहन कर आओगे, तो हम अंदर आने की अनुमती नहीं द रहा है, state ने जिस तरह की बाते कहीं हैं उन लड़कियों के सामने, ये पूरी तरीके से उलंगन है कि हम आपको स्कूल के अंदर एंट्री नहीं करने दिंगे, अगर आप हिजाब पहन कर आओगे, तो justice गुपता नहीं फिर से कहा कि लड़कियों को हिजाब पहनने से कोई रोप नहीं रहा, बात सर्फ स्कूल की है, कि स्कूल के अंदर जाब पहन कर लड़किया ना आए, दोस्तों अब ये सुनवाई 8 सप्तमबर को सुबह सारी 11 बजे के लिए लिस्टिट कर दी गई है, और 8 सप्तमबर को सारी 11 बजे सुप्रीम कॉट में अद्वोकेट कामत न समिदान के आर्टिकल 25 यानि कि धर्म को मानने और उसके प्रैक्टिस करने की आजादी में तीन बंदेशे हैं, पब्लिक ऑजर, मौरिलेटी और हेल्थ उधारन के लिए सिनियार अद्वोकेट के परासरन नमन लगाते थे, क्या इसे पब्लिक ऑजर, मौरिलेटी या तो सवाल उठता है कि स्कूल किस तरह का पब्लिक ऑजर मेंटेन करता है, आजवोकेट कामत फिर से कहते हैं, आर्ट तारीक को जो दलीले हुई थी उसमें कि कोई स्कूल कानून व्यवस्था को आधार बना कर ऐसे फैसले नहीं कर सकता, काल आजवोकेट जनरल ने कहा कि कु कुछ उपदरवी भीड एक फिल्म की स्क्रीनिंग के लिए खिलाफ थी, क्या इस तरह की चीजे हिजाब के मामले में हो सकती है, कौट ने आदेश दिया है कि जब CBFC ने पास्त कर दिया तो भीड कैसे रोक सकती है, दोस्तो आपको बता देए कि इस पूरे मामले में फिर से बहस याचिका करताओं की जो है दलीले पूरी तरीके से सामने रखी गई, उस 8 सब्तमबर को भी मुस्लिम पक्ष की तरफ से कई लड़कियों की तरफ से याचिका करताओं की तरफ से वकील पेश हुए थे, उनमें से एक वकील जो है वो निजाम पाशा, उन्होंने भी इजाज़त है और इसी तरीके से मुस्लिम चात्रों को भी है जिसकाफ रहने की जाज़त दी जाए तो जस्स गुपता कहते है पगडी और कृपाल को सुप्रीम कोड की पांच जजों की पीटने सिखों के लिए जरूरी माना है इसलिए हम इस पर कोई बीच पर नहीं करना चाते हैं कृपान को संवेधानिक संदक्षन मिला हुआ इसलिए दोनों धर्मों के रिती रिवाजों की तुलना आप जो है इस धर्म से ना करें दोस्तों आपको बता दे कि 12 स्प्तंबर को मुस्लिम लड़कियों की तरफ से सिनियर आडवोकेट यूसफ मुचला और सलमान खुर्षीद ने दलील पेश की थी और एडवोकेट मुचला ने कहा कि कौट को धार्मी गरंतों की व्याख्या नहीं करनी चाहिए इस पर जस्टिस गुपता ने पूछा कि फिर हिजाब को आवश्यत धार्मी प्रैक्टिस बताते वे करनातक हाई कोट क्यों गए थे आपक 14 सप्तंबर को दोपहर साड़ी ग्यारा बजे से जारी रहने वाली है वहीं सुप्रीम कौट में हिजाब मामले में सुनवाई के दौरान वकील सर्मान खुर्षीद ने भी कहा कि इसलाम में अनिवारी और गयर अनिवारे जैसी कोई बात नहीं है कुरान में जो कुछ है वो अनिवारी है और परगमबर ने जो व्याक्या की है वो भी अनिवारी है तो इस तरह से अनिवारी और अनिवारी का जो दलील दी जा रही है वो बिलकुल गलत है सलमान खुशीद ने कहा कि बुर्खा हिजाब और जिल्वाप की तस्वीरों को दिखा कर उनके बीच के अंतर को अदालत को बताने की कोश़िश की सलमान खुर्षीद अदालत में कहते हैं कि संस्कृतिक महतपूर्ण है क्योंकि संस्कृतिक पहचान की है और पहचान किसी से छीनी नहीं जा सकती है खुर्षीद ने कहा कि क्या मुझे ड्रेस कोट की सदसेता लेनी होगी लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि मैं इसके अलावा कुछ भी नहीं पहन सकता जो मेरी संस्कृती है या धर्म के लिए महातपोर्ण हो वो क्या मैं नहीं कर सकता सलमान खुशीद ने का कि जब हम गुर्द्वारा जाते हैं तो लोग हमेशा अपना सर धख कर रखते हैं ये संस्कृती है ये सिकhou की संस्कृती है कुछ लोग देश में मज़िद में अपना थर नहीं ढ़कते हैं लेकिन भारत में हर कोई सर धखता है यह संस्कृति है भारत की खुशीद ने कहा कि मैं निर्धारत वर्दी पहनूगा लेकिन सवाल ये है कि क्या मैं कुछ और पहन सकता हूँ जो मेरी संस्कृति के लिए महत्पूर्ण है उन्होंने कोट के सामने ये भी कहा दोस्तों आज कि अगर मैं सेना में हूँ तो मुझे निर्धारत वर्दी पहननी होगी अगर मैं बाल का सदस्य हूँ तो मुझे निर्धारत वर्दी पहननी होगी मैं निर्धारत वर्दी पहनूगा लेकिन सवाल ये है कि क्या मैं कुछ और पहन सकता हूँ जो मेरी संस्कृति के लिए महत्पूर्ण है पुद्ध स्वामी फैसले का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि परिधा सुनवाई पूरी करने के संकेते दिये हैं कि 16 सब्तम्बर को ये पूरा हिजाब का मामला जो है उसके फैसले आ सकते हैं करना तक हाई स्कूल में कॉलेज हिजाब की अनुमती मांग रही याचिका करताओं को बुद्धार 14 सब्तम्बर तक दलील पूरी करने के लिए साथी राज्य सरकार को अपक्ष रखने के लिए दो दिन का समय भी दिया गया है इस पूरे मामले पर 16 सब्तम्बर को जो है सरकार की तरफ से क्या रूख होता है किस तरह से सरकार अपने फैसले कौर्ट के सामने रखते हैं और याचिका करताओं कि वकील क्या दलील देते है यह अपने आप में देखना दल्चस्प होगा और कोट क्या फैसला लेता है यह सबसे महत्पून बात है क्योंकि जस्टिस गुपता की तरफ से जो बाते की जा रही है उसको लेकर तमान सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म पर यह बाते कही जा रही है कि जस्टिस गुपता की जो विचार धारा है वो किस तरह से खुल कर सामने आ रही है और उनकी वाइफ को लेकर भी कुछ चिपणिया कुछ पोस्ट सोशल मीडिया के माधिम से आय था जैसा कि हमने कहा था कि उनकी वाइफ जो है उन पर एडी की दविश एडी की कारवाई चल रही है तो ऐसे में क् और किस तरह के फैसले लिए चाहते हैं यह अपने आप में देखना दर्चस्पोगा दोस्तों दोस्तों इस पूरे रपाउट को लेकर आप क्या सोचते हैं आपके मन में क्या प्रतिक इरिया हमें कॉमिन सेक्शन में जरूर बताईएगा साथ ही साथ दनेशन को करना प्रतिक बीन आपको बीन आपको